हेलो कहता स्वागत है आप सबका teams4win में बात करने वाले भी अपना आज का जो यहाँ से मैच रहने वाला है किस किस के बीच में। एक तरफ है Peshawar Zalmi जिन्होंने कल ही लाहौर के अगेंस्ट में विन किया है, बट आज है उनका मुकाबला इस्लामाबाद से। ठीक है, अब क्या कुछ आज के लिए प्रेडिक्शन रहती है, क्या टीम्स बनकर आती है, सारी चीज़ें जो है वो डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को आखिर तक देखना, तभी सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी। एंड साथ साथ वीडियो पसंद है लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लो। बाकी चलते हैं ज़रा अपने मैच के ऊपर, क्या आज की जो प्रेडिक्शन एंड सब चीज़ें रहती है। बाकी डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का भी लिंक है, तो वो भी ज़रूर से ज्वाइन कर लेना। बाकी देखो लाहौर में ही रहने वाला है जहाँ पर कल मैच था, ठीक है, लाहौर में ही फोर्टी सेवन मैचेस में ट्वेंटी नाइन बैटिंग फर्स्ट ने और अठारह जीते भाई यहाँ से बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने। अब अगर मैं प्रीवियस कुछ मैचेस की यहाँ पर बात करूँ, इक्कीस फरवरी को पेशावर ने वन फिफ्टी फोर बनाए थे, कराची चेज़ कर गई थी। वन थर्टी एट बने चेज़ हो गए, वन सेवेंटी फाइव बने चेज़ हो गए और यहाँ दो सौ ग्यारह बन गए फाइनली। स्कोर ऊपर उठता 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 दो सौ ग्यारह तक पहुँच गया। पेशावर ने काफ़ी अच्छी बैटिंग की, दो सौ तीन बना पाई सिर्फ, और लाहौर की टीम अड़तीस विकेट पेस के और बारह विकेट स्पिन के। पहली इनिंग में स्पिन के विकेट नौ और यहाँ से पेसर्स के विकेट आपको बीस देखने को मिलते हैं। सेकंड इनिंग में पेसर्स के अठारह और स्पिनर्स के मात्र तीन विकेट यहाँ से रहते हैं। ठीक है, तो ये है कुछ अभी के लिए कहानी। अब उसके अलावा अगर मैं यहाँ से बात करूँ नेक्स्ट निकल कर, तो भाई एक चीज़ है कि रन यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ लाहौर का ग्राउंड नेचुरली रन बनते हैं, बट पिछले कुछ मैचेस जो थे, ये दो तीन मैचेस जो हुए, यहाँ पर रन नहीं बने। पहले मैच में रन बने थे, उसके बाद में फिर रन रुक गए, फिर ये दो तीन मैचेस ऐसे हुए, अब वापस यहाँ पर रन बने हैं। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि पेशावर ने कल भी बनाए थे रन, आज भी ज़रूरी है भाई रन वगैरह इनकी तरफ से जो है आ सकते हैं। प्लेइंग इलेवन की बात करें, इस्लामाबाद यूनाइटेड की तरफ से पहले देखते हैं, काफ़ी सारे चेंजेस किए थे इस्लामाबाद ने पिछले मैच में, बट स्टिल जीत नहीं पाए, रन काफ़ी कम बनाए, एक सौ अड़तीस के तकरीबन ही बना पाए थे। और Alex Hales Colin Munro open कर सकते हैं, जिसमें कि फ़िलहाल के लिए जो दोनों की फॉर्म है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है नहीं यहाँ से। ठीक है, एलेक्स हेल्स ने पहले मैच में थर्टी सिक्स बनाए थे, बट दूसरे में दो, तीसरे में इक्कीस। कॉलिन मनरो तो भाई वैसे ही फ्लॉप चल रहा है, बट हाँ जीएल में मैं बोलूँगा ज़रूर आप रिस्क ले सकते हो कॉलिन मनरो को एज अ सी करके। आगा सलमान ने यहाँ से thirty three, fifty two, sixty four run बनाए हैं आगा सलमान ने, नो डाउट बैटिंग अच्छी कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं, बट यहाँ से ये भी ध्यान रखना आगा सलमान के हर एक इनिंग में कैच ड्रॉप हुआ है, हर एक इनिंग में, वो भी अर्ली एक कैच, एक न एक कैच यहाँ से ड्रॉप हुआ ही हुआ है। But to be safe Agha Salman को रखेंगे ज़रूर, कोई दिक्कत नहीं है, बट मैं थोड़ा सीवीसी पर देखो भरोसा नहीं करूंगा आगा सलमान के ऊपर। बाकी यहाँ से जॉर्डन कॉक्स है, अब इस टीम का ना मिडल ऑर्डर कहीं ना कहीं वो थोड़ी सी दिक्कत देने वाला है। यहाँ से सेफ में आगा सलमान अपने पास में हो जाता है ऑप्शन, बाकी आपके लिए सेफ ऑप्शन कोई भी नहीं बनता है, ना एलेक्स हेल्स, ना कॉलिन मनरो, ना यहाँ से आजम खान है, ना यहाँ से आ, फिर तो बैटर है ही नहीं, फिर सारे ऑलराउंडर्स आ जाते हैं। ठीक है, तो इस वजह से आज़म खान है, ज़्यादा रन्स तो है नहीं, देखो तीन मैच में उन्नीस तेरह एक। शादाब की बात करूँ तो दो रन दो विकेट, ग्यारह रन एक विकेट। सबसे पहला मैच ही अच्छा खेला था जब सेवेंटी फोर रन एक विकेट बनाया था, उसके बाद वाले मैचेस में बस ठीक ठाक पॉइंट्स दिए, पिछले में चलो अच्छे पॉइंट्स से दो विकेट निकाल गया था, तो उससे पहले वाले में सिर्फ एक ही विकेट था और ग्यारह रन बनाए थे। और बाकी यहाँ से फ़हीम अशरफ है, बहुत अच्छी फॉर्म में दिखा नहीं है। इमाद वसीम की बात करूँ, ये भी थोड़ा आउट ऑफ फॉर्म ही अभी के लिए रहे हैं। उसके बाद में यहाँ से नसीम शाह है, हाँ नसीम शाह की बॉलिंग काफ़ी अच्छा, काफ़ी बोल सकते हैं ना, बढ़िया देखने को मिली है, अच्छी लाइन लेंथ डाल रहा है, विकेट्स वगैरह निकाल रहा है, तो नसीम शाह ऑब्वियसली एक ऑप्शन बनता है अपने पास में जिसको हम रख सकते हैं। बट उसके बाद में फिर दो बॉलर ऐसे आते हैं जिनका ज़्यादा भरोसा नहीं कर सकते। एक तो है यहाँ से हुनैन शाह, एक मैच में इनको मौका मिला, दो ओवर डाले थे, एक विकेट निकाला, बट ओवर देखो ध्यान से सिर्फ दो ही डाले थे। और उसके बाद में यहाँ से रोमन रईस है। अब रोमन रईस ना रन खाए तो भाई बहुत खाए और विकेट ले तो फिर सही एक दो विकेट जो है निकाल लेता है। पिछले मैच में बहुत किफ़ायती साबित हुआ, जो कि कम ही देखने को मिलता है रोमन रईस की बॉलिंग पर। पता है रोमन रईस की बॉलिंग धोखा देने वाली एकदम, कैसे कि आपको बॉलिंग देख के लगेगा यार ये तो बढ़िया बॉलिंग कर रहा है, रन नहीं खा सकता, और अगली बॉल में छः खा जाता है फिर, ठीक है, आपके सारे अरमान रखे रह जाते हैं। आ, बाकी रोमन रईस डिसेंट ऑप्शन है, रख सकते हो, एक दो विकेट निकालने के भाई पूरे चांसेस रहेंगे। बाकी देखो इस्लामाबाद की तरफ से वापस अगर मैं सेफ प्लेयर्स की बात करूं, एलेक्स हेल्स इन केस अगर रखना है तो रख सकते हो, तीन मैच है भाई, ज़्यादा रन तो नहीं है बट ठीक ठाक बनाए हैं। Alex Hales, Agha Salman must pick बनता है, शादाब खान यहाँ से मस्ट बनता है, नसीम शाह यहाँ से मस्ट पिक बनता है। आई थिंक ये चार के अलावा और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कोई नहीं है। फिर उसके बाद में फिफ्टी फिफ्टी टाइप लाइक ऑप्शन जो है वो यहाँ से आ जाते हैं, जिसमें कि क्या बोलते हैं जॉर्डन कॉक्स आपके पास में विकेट कीपर में आ जाता है, उसके बाद में इमाद वसीम है, देन यहाँ से रोमन रईस है। अब उसके बाद में बात करें अगर हम यहाँ से इस्लामाबाद के बेंच के, तो टमाल मिल्स, उबैद शाह वही अभी के लिए बाहर बैठे हैं, देन हैदर अली है यहाँ से, ओबेड मैकॉय तो रहेगा नहीं। उसके बाद में कासिम अकरम इनके पास में काफ़ी अच्छा ऑप्शन है खिलाने के लिए, बैटिंग बॉलिंग ये दोनों चीज़ें कर सकता है। शहाब खान एक अच्छा लेफ्ट आर्म पेसर है। रिसेंट फॉर्म देखकर मैं बोलूँगा उतना अंदाज़ा मत लगाना, इनका एक नेशनल t20 का टूर्नामेंट होता है उसमें हाईएस्ट विकेट टेकर था। मैथ्यू फोर्डे है, मोहम्मद वसीम रहेगा नहीं, और यहाँ से शमाइल हुसैन इनके पास में है जिसका नाम पिछली चार पाँच पारियों में एक दो अच्छे स्कोर ज़रूर है। तो ये इस्लामाबाद की तरफ से पूरी एक प्लेइंग इलेवन। उसके बाद में अगर हम बात करें यहाँ से Peshawar Zalmi की, इन्होंने अपना मैच जो है वो कल ही खेला है, ठीक है, कल ही ये लाहौर के अगेंस्ट में वापस से जीत गए, उधर लाहौर जीत नहीं पा रही है। <laughs> सैम अयूब है, देखो याद होगा किस किस को याद है सैम अयूब के बारे में, और यहाँ से मोहम्मद हैरिस, ये दो प्लेयर के बारे में आपको ऑलरेडी बोला था, बहुत अच्छी फॉर्म में नहीं है, बट इनमें से डेफिनेटली भाई जीएल में ज़रूर आप सीवीसी ट्राई करो इनको, और अगर किसी ने किया तो भाई बहुत बढ़िया किया। 88 यहाँ से बनाए थे सैम अयूब ने, और साथ साथ एक और भी डाला था। आ, बाकी आज के लिए रखना है तो देखो रख सकते हो, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं। पिछले मैच पर रन बनाए तो मोस्टली लोग पिक करने वाले हैं एंड कर भी लेना चाहिए, ठीक चीज़ है वो। आ, उसके बाद में यहाँ से हसीबुल्लाह खान है। अब दिक्कत यही आ जाती है कि Rovman Powell, Asif Ali, Paul Walter, Hasibullah Khan, ये चार प्लेयर ऐसे हैं जिनका बैटिंग ऑर्डर भाई बिल्कुल भी यहाँ से जो है फिक्स नहीं रहने वाला है। ये चीज़ मैंने कल देख ली कि इनका बैटिंग ऑर्डर बिल्कुल फिक्स नहीं है।
एक चीज़ है पेशावर की टीम में कि अगर रन्स बना दिया ओपनर्स ने या नंबर तीन के खिलाड़ी ने तो इनका बैटिंग ऑर्डर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। फिर जो अच्छे हार्ड हिटर्स है वो ऊपर आएंगे बैटिंग करने, जैसे कि आसिफ अली हुए, रोमन पावेल हुए, फिर इनकी बैटिंग ऊपर आएगी। पोल वोल्टर यहाँ से ऊपर आ सकता है, मोहम्मद हैरिस थोड़ा नीचे आ सकता है, हालांकि मारना जानता है हैरिस भी है बट ठीक है फिर भी। तो ये भाई इनकी तरफ से कुछ रह सकता है, तो उनके बैटिंग ऑर्डर पर बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं कर सकते हो। बट हाँ I think कि अभी के लिए ओपनर चलो अगर ठीक ठाक रन बना भी देता है तो यहाँ से मोहम्मद हैरिस, हसीबुल्लाह डिसेंट बनाएंगे तो शायद ज़्यादा चेंज ना हो बैटिंग ऑर्डर में। ये जो बैटिंग ऑर्डर मैंने लिखा है इसी के हिसाब से हो सकता है, ठीक है, कल के हिसाब से नहीं, इसके हिसाब से जो है वो हो सकती है चीज़ें। अब उसके अलावा प्लेयर्स की तरह बात कर लेते हैं। सैम अयूब 88 बनाए, टू बी सेफ लेना ज़रूरी बनता है। बाबर आजम तो ऑब्वियसली कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन रहेगा। अभी तक के मैचेस सारे बाबर आजम के बहुत बढ़िया रहे हैं। उसके बाद में हसीबुल्लाह पहला मैच खेला था, 37 बनाए, अगले में तो फिर बैटिंग ही नहीं आई। मोहम्मद हैरिस ने भी बारह रन आउट बढ़िया बनाए थे और सैम अयूब के देखो रन आ चुके हैं। मोहम्मद हैरिस की तरफ से भी कोई ना कोई एक मैच होगा जिसमें हैरिस की तरफ से भी बहुत ही शानदार रन जो वो देखने को मिलेंगे, तो जीएल में ज़रूर सीवीसी आप ट्राई कर सकते हो। रोमान पावेल के लिए अभी के लिए रन्स हैं तो I think ये ऑप्शन बनता है अपने पास में। ऑलराउंडर सेक्शन में पावेल मिल जाएगा और ईजिली मैनेज भी कर सकते हैं टीम में, रख भी सकते हैं, तो उतनी कोई दिक्कत होगी नहीं। बाकी यहाँ से आसिफ अली बहुत कुछ खास कर नहीं रहा है। पोल वोल्टर वो बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा। अभी तक परफॉर्मेंस भी कुछ वैसा ही रहा है कि एक एक विकेट है, पाँच दस रन बना दिए हैं। उसके बाद में ल्यूक वुड है, ल्यूक वुड और उसके बाद में यहाँ से नवीनुल हक, ये दो बॉलर ऐसे हैं जो अभी के लिए भाई लगातार विकेट्स निकाल रहे हैं इस टीम से एंड डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट दोनों ही बनने वाले हैं। उसके बाद में सलमान इरशाद पहले मैच में तीन, उसके बाद में यहाँ से भाई जीरो, फिर दो और एक विकेट निकाला है, तो ठीक है। सलमान इरशाद का वैसे ग्राउंड भी ग्राउंड रिकॉर्ड भी काफ़ी ज़्यादा बेहतर है, तो अगर तीसरा बॉलर आपको सलमान इरशाद रखना हो तो रख सकते हो, अदरवाइज I don't think और कोई ऑप्शन अपने पास में बनता है, क्योंकि अपन ने पोल वोल्टर वैसे पिक कर लिया, ल्यूक वुड अपने पास में हो गया, नवीन उल हक अपने पास में हो गया। बाकी इनके अगर बेंच की बात की जाए तो इनके पास में अरशद इकबाल है, मोहम्मद जिसान है, आमिर जमाल, उसके बाद में डैन माउसले, देन यहाँ से Khurram Shahzad, Tom Kohler Cadmore I think बाहर ही बैठेगा। उसके बाद में उमेर आफरीदी के भी तो बाहर ही बैठने के चांसेस हैं। हालांकि बॉलर अच्छा है, अगर खेले तो ट्राई कर सकते हो, बट वही है चांस कम ही रहने वाले, कोई लाइक लॉजिक बनता नहीं है खिलाने का उमेर आफरीदी को अभी के लिए। बाकी मेहरान मुमताज़, उसके बाद में यहाँ से एमल खान और वकार सलाम किल को तो वो एक ही मैच में बाहर बैठा दिया गया खिलाकर। तो ये है Peshawar Zalmi की तरफ से जो भाई प्लेइंग इलेवन उनके बेंच रहते हैं। आ, बाकी ओवर्स की अगर हम बात करें तो लास्ट मैच में वैसे सैम अयूब ने शुरुआत की थी, बट सैम अयूब को छोड़ो तो शायद ये ना करे आज के लिए। ल्यूक वुड, नवीन उल हक आपको जो है वो नई बॉल के साथ में डालते हुए दिख सकते हैं। बाकी ओवर्स नवीन उल हक और ल्यूक वुड हो जाएंगे, पोल वॉल्टर, आरिफ याकूब और सलमान इरशाद। तो ये है जो भाई प्रॉपर पांच बॉलर टीम यूज़ कर सकती है यहाँ से, तो ये ध्यान रखना। सैम अयूब का बॉलिंग का ज़्यादा भरोसा नहीं है, उसने अब तक दो मैचेस में अब तक बॉलिंग कराई है, एक में तो सबको मार पड़ रही थी तो ये डाल गया था एक दो ओवर। पिछले मैच में तो बस बाबर आजम भी लाइक कि तूने रन भी बनाया तो बॉलिंग भी करके देख, क्या पता विकेट मिल जाए।
और उसके बाद में अगर हम दूसरी टीम से बात करें जो कि हमारी इस्लामाबाद है, नसीम शाह, इमाद वसीम ओपन कर सकते हैं, एक तरफ से लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स और एक तरफ से राइट आर्म पेस जो कि स्विंग कराता है। और उसके बाद में यहाँ से रोमन राइस रहेगा, हुनैन शाह, शादाब खान और आगा सलमान। अब इसमें अगर बॉलिंग की बात की जाए, देखो ये प्रॉपर पांच बॉलर तो रहने वाले हैं। आगा सलमान की बॉलिंग थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी टाइप है, वो सिचुएशन के हिसाब से रहता है कि मिल भी सकती है नहीं भी मिल सकती है, बट ये पांच बॉलर रहेंगे जिसमें कि यहाँ से नई बॉल के साथ में नसीम शाह और इमाद वसीम डालेंगे। डेथ बॉलिंग की अगर बात की जाए उसमें आपको रोमन रईस और नसीम शाह जो है वो देखने को मिलने वाले हैं। नेक्स्ट बात करें अगर हम भाई यहाँ से वेन्यू, तो चौदह में से छः ही जीत पाई है इस्लामाबाद की टीम इस ग्राउंड पर, आठ मैचेस हारे हैं और पेशावर की टीम ने सोलह में से भाई नौ जीत लिए हैं और अब तक ये सर सात मैचेस इस ग्राउंड पर हारते हुए दिखे हैं। ठीक है, वहीं पर अगर वेन्यू लीडर्स की बात करें बैटिंग सेक्शन से, बाबर आजम इकतालीस का एवरेज है, बत्तीस मैच में ग्यारह सौ पैंसठ रन है। आसिफ अली के नाम सत्ताईस मैच में चार सौ चौवन, इमाद वसीम छब्बीस मैच में भाई चार सौ बाईस रन के साथ में मात्र। एलेक्स हेल्स के नाम ग्यारह मैच में है चार सौ सत्ताईस रन, forty two point seven zero के एवरेज के साथ में। मोहम्मद हैरिस है सोलह मैच में तीन सौ इकतालीस, फ़हीम अशरफ इक्कीस मैच में तीन सौ चौबीस और हैदर अली है भाई तेरह मैच में टू एटी थ्री मात्र twenty eight point three zero के एवरेज के साथ में, वो भी क्यों, क्योंकि तीन बार नोट आउट रहा है। तो ये है वेन्यू लीडर्स अभी जो बैटिंग सेक्शन से निकल कर आते हैं, जिसमें ऑब्वियसली एलेक्स हेल्स और बाबर आजम का रिकॉर्ड काफ़ी ज़्यादा बेहतर है, बाकी सबका ठीक ठीक सा है। ख़राब में तो फिर वो आसिफ अली का नाम आता है, बाकी सब मैं बोल सकता हूँ कि बस ठीक है, है ना। आ, बाकी बॉलिंग सेक्शन में इमाद वसीम है चौंतीस इनिंग सत्ताईस विकेट है, थोड़ा महंगा साबित होता है इस ग्राउंड पर, विकेट भी उतने नहीं आते हैं। सलमान इरशाद सत्रह मैच में अट्ठाईस विकेट, शादाब खान के नाम है भाई छब्बीस मैच में अट्ठाईस, फ़हीम अशरफ भी कहीं ना कहीं वो इमाद वसीम वाली कैटेगरी में आ जाता है। आ, रोमन रईस के नाम अठारह मैचेस में पंद्रह विकेट है, थोड़ा महंगा साबित ये भी होता है। हालांकि नसीम शाह तेरह मैचेस में सोलह और आमिर जमाल के नाम है दस मैच में नौ विकेट। तो ये रहते हैं हमारे बॉलिंग सेक्शन, जिसमें सलमान इरशाद हुआ और उसके बाद में शादाब खान हुआ, उसके बाद में नसीम शाह हुआ। ये तीन बॉलर हैं जो इस ग्राउंड पर किफ़ायती है। बाकी आमिर जमाल, रोमन रईस, उसके बाद में कहाँ चला गया फ़हीम अशरफ एंड यहाँ से इमाद वसीम, ये ऐसे हैं भाई जिनको रन भी पड़ते हैं और विकेट भी थोड़े से कम आते हैं। हेड टू हेड की बात की जाए तो बाईस मैचेस हो चुके हैं, दस जीते इस्लामाबाद की टीम ने, ग्यारह जीते पेशावर जालमी ने, ज़्यादा अंतर है नहीं। बट अभी हाल फिलहाल क्या है कि पेशावर अच्छी फॉर्म में चल रही है और इस्लामाबाद ख़राब फॉर्म में चल रही है। इस्लामाबाद ने पहला मैच बहुत अच्छा खेला था जब लाहौर के अगेंस्ट में वो जीत गए थे सीजन ओपनर, बट उसके बाद के जो दो मैचेस हैं वो इनके कहीं ना कहीं लो स्कोरिंग रहे और बैटिंग उतनी अच्छी नहीं हुई है, जिस चीज़ का फ़ायदा पेशावर बहुत बढ़िया तरीके से उठा सकती है। Player battle Alex Hales against Naveen ul Haq यहाँ से तीन बार आउट हो चुका है, आमिर जमाल ने दो बार आउट किया है, आजम खान को अरशद इकबाल ने तीन बार आउट किया है, सलमान इरशाद ने तीन बार आउट किया है और रोमन पावेल ने भी भाई नो बॉल में दो बार आउट किया हुआ है आजम खान को। उसके अलावा मोहम्मद हैरिस, अगेंस्ट शादाब खान दो बार विकेट गंवा चुका है, Tom Kohler Cadmore against Tymal Mills दो बार विकेट गंवा चुका है और बाबर आजम अगेंस्ट रोमन रईस यहाँ से चौबीस बॉल में दो बार आउट हो चुका है। वहीं पर अगर हम बात करें अपनी टीम की कि भाई अपनी टीम जो है वो क्या बन सकती है अभी, तो टीम में हमने रखा है मोहम्मद हैरिस को विकेट कीपर, बाबर आ, क्या बोलते हैं आजम खान वगैरह के साथ मैं नहीं गया हूँ, अगर उनको पिक करना हो तो भाई कर सकते हो नो डाउट। बाकी Saim Ayub, Babar Azam, Alex Hales, Agha Salman, Shadab Khan, Paul Walter, Rovman Powell, Naseem Shah, Naveen ul Haq और यहाँ से ल्यूक वुड। तो आप देखोगे टीम मैंने कहीं ना कहीं वही बनाई है जहाँ मैंने आपको इंपॉर्टेंट प्लेयर्स बताए थे, ठीक है। आ, सारे प्लेयर्स मैंने वही लिए हुए हैं। कैप्टन क्या है बाबर आजम को, वाइस कैप्टन मैंने क्या है शादाब खान को। वाइस कैप्टन के लिए अगर रिस्क लेना है तो भाई ल्यूक वुड या नसीम शाह भी अच्छे ऑप्शन बनते हैं, बट आई थिंक जो सबसे सेफ है वो यहाँ से शादाब खान ही रहेगा। हालांकि काफ़ी सारे लोग आपके opponents Agha Salman as a CVC के लिए भी आ सकते हैं, बट मेरे को थोड़ी सी दिक्कत है आगा सलमान के साथ में, शायद इस मैच में रन ना बनाए। फाइनल यार किसी न किसी मैच में तो कैच पकड़ी जाएगी आखिर, तो मे बी ये वाला मैच हो सकता है। तो ये है अभी के लिए टीम एंड सारी चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हुआ है तो फटाफट से कर लो, और बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्दी।